अलो फ्रेंट स्वागताव सभी का मेरे और आपके इस चनल में सो आज किस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इडिजिटल पेमेट पोर्टल के बारे में इडिजिटल पेमेट एक बहुत ही काफी वेहतरीन पोर्टल जहां पर आप सभी को बहुत सारी सर्विसेश मिल जाता और श्यक्षी से जदा ही कमिशन आप região को मिलेगा इसका युजर आइडि और पास्वेड आप लोग को विद्इन फाइब अन्दर फ्री में बना सकते हैं इस पॉर्टल में आप लोग को बहुत सारी सर्व्वीसेश के साहत में शपोरट और इस परकार्षे आप लोगいうこと को बहुत शारी शुवीधाई मील जाती है तो वीडियो को आप जरूर लाजते देखिएगा सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि डिजिटल पेमेट में आप लोगो को कौन-कौन सी सर्वीशेस मिलते हैं जिसके लिए सर्वीशेस के आप्शन में किलिक करेंगे मनी ट्रांसपर आप यहां पर से कर सकते हैं एप लोगो मिल जाता है आनि की अधार इनेबल पेमेट सिस्टम और शाथ में आप लोगो मिलता है बीबी पीएस आनि की भारत वीडियो पेमेट सिस्टम इसके अलावा आप श्रवी को आज आता है DTH रिचार्ज और कि यहां पर से जितने वी डिटी एच रिचार्ज होते हैं से डिप्टी एच रीचार्ज कर सकते हैं By Anis iniquary कर सकते किसी वी वेक्तिको ब Cancer सब्सक्राइब काने यहां पर फेवी प्रेंट इस परकार से आप लोग को यहां पर से हो लेंड लाइन वील पेमेट और शाथ में केवल टीवी का रिचार्ज आप यहां पर से कर सकते हैं उसके साथ आप शवी को अगर इसका यूजर आइडियो और पास्वर लेते तो माइक्रो एटे मिलता है जहां पर वल बेक आप डेविट काट के माधियम से केस विद्रोग कर स सकते हैं इसके अलावा आप यहां पर से ड्राइविग लाइसेंस बना सकते हैं ड्राइविग लाइसेंस में किसी परकार से आप सुधार कर सकते हैं बना सकते हैं क्रेक्शन कर सकते हैं केश डिपोजिट डिट टी एच कब आप यहां पर से बूकिंग कर सकते हैं तो यहां और अगर कमिशन की बात की जाए तो सबसे पहले आता है कमिशन वह होता है APS करते हैं आप आप transaction करते हैं यहां पर सो रुपे से 500 रुपे में अगर आप रीटेलर बनते हैं जिसका एक रुपे मिलेगा और शाथ में यहां पांच से यहां पर आप सभी को 10 रुपे कमिशन दिया जाता है और इसमें अगर आप डिस्टिब्यूटर बनते हैं जहां पर एक रुपे पचास पेसे आप लोगो पर आप लोगो बहुत ही ज्यादा कमिशन दिया जाता है तो यह आप लोगो बहुत ही ज्यादा कमिशन दिया जाता है यहां पर से जितने भी वील पेमेट है इसमें आप लोग देख सकते हैं कि एक रिटेलर और शाथ में डिस्टिब्यूटर और सुपर डिस्टिब्यूटर का कितना कमिशन दिया जाता है तो इसमें आप लोग किस परकार से यूजर आइडियो और पास्वूट विल्कुल ही अब बना सकते हैं इसका जो भी कमिशन का चार्ट है वह आप डिस्क्रिप्शन में कि आप वहां से डाउनलोड करके आप देख सकते हैं तो इसका यूजर आइडियो पास्वूल लेने के लिए सिंपली से साइन अप के ओप्शन में किलिक करेंगे यहां पर आप जैसे ही कि करेंगे सबसे पहले आप लोग को मेमर टाइप पूछा जाएगा आप इसका जो भी बनना चाहते हैं जैसे कि स्टेट हैड मास्टर डिस्टिब्यूटर या फिर डिस्टिक मेनेजर जो की डिस्टिब्यूटर आइडी होता है और शाथ में अजेंट आनि कि इसका अगर यहां पर से जो भी आपका फॉस्ट नेम होगा वह आप यहां पर से फॉस्ट लास्ट और शाथ में अपर से अपना मुवाइल नंबर इंटर करेंगे इमेल आइडी को फिल करेंगे अपना शोप नेम देंगे और जो भी डेट ओवर थे पीन कोड है आपकी एरिया का उसे आप यहां पर शेंटर करेंगे यहां पर स्टेट आटोमेटिक आजाएगा डिस्टी को सेलेट करना है यहां पर अड्रेस फिल करना रेफ्र कोड बेसिकली आप सब्सक्राइब करेंगे अपका यूजर आइडी पासफ़र्ट इस्टेंट आपके फॉन में सेंड कर दिया ज यूजर डिया आपका मोइल नंबर ही होगा और सा भी पासफ़र्ड को आनी मिलेगा जिसके बाद आप यह पर च mend किल?" करेंगे और यहां पर लोगईन के ऑप्स़न में फिली करेंगे आफ यहां पर e-digital payment portal पे login हो जाएंग और इसमें आप काम कर सकते हैं इसके साथ आप सभी को बता दे कि इसमें login करने के बाद और भी आपको services को activate करना होता है जैसे कि अगर आप IRCTC का agent बनना चाहते हैं और इसके थुरू से आप ticket book कर सकते हैं आई सुमान card बना सकते हैं इस परकार से आप लोग को e-digital payment में services मिल जाता है इसके साथ आप सभी को बता दे कि इसका आप application भी download कर सकते हैं इसका Google Play Store में आप लोग को मिल जाएगा e-digital payment इसका link आप लोग को description में भी मिल जाएगा इसके लावा आप search करके भी आ सकते हैं पर आप लोग इसका user ID और password भी लेना चाहते हैं तो मुबाइल में इसके माधिम से भी ले सकते हैं इसका अगर आप work भी करना चाहते तो आप मुबाइल में भी आप इसका work कर सकते हैं इसके माधिम से अगर आप user ID और password बनाना चाहते हैं रजिस्टर के option में किलिक करेंगे तो आप यहां पर से बना सकते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप लोग को इडिजिटल पेमिट पोर्टल के बारे में थे तो आई होफ अगर आप लोग इसका user ID और password लेना चाहते तो आप ले ले अधर information के लिए आप लोको description में link मिलेगा मिलते हैं next video में